हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अंकित भाटी रोजगार विद अंकित चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, पहला और दूसरा चैप्टर नंबर सिस्टम और दूसरा हमने किया LCM HCF। I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे दोनों चैप्टर। अगर नहीं भी आए हैं, कुछ कम भी आए हैं, तो अभी काम चला लो, कोई दिक्कत नहीं है। चैप्टर 3 से आप चीज़ों को एकदम अच्छे से समझने की कोशिश करो। जो भी क्वेश्चंस कराए जाएं उनको बिल्कुल घर पे जाके क्या, आप वीडियो से अगर देख रहे हैं तो उस वीडियो के सारे क्वेश्चंस को कंठस्थ कर लो, बिल्कुल कंठस्थ। अगर वो नहीं कर पाओगे तो मैथ्स नहीं सीख पाओगे, ठीक है। और अगर हो सके बहुत अच्छे अगर तैयारी करनी है तो बुक जो भी है आपके पास मैथ्स की, आर अग्रवाल हो, किरण हो, कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, उस बुक के क्वेश्चंस आपके होने चाहिए, ठीक है। बुक उठाओ, जो मैंने क्वेश्चन कराए उस जैसे क्वेश्चंस ढूंढो और करो। ढूंढने से फायदा क्या होगा कि आप पेपर में भी ढूंढना सीख जाओगे कि हमारा क्वेश्चन करने वाला कौन सा है और नहीं करने वाला कौन सा है। हमेशा ध्यान रखना कि पेपर में क्वेश्चन वही ज्यादा टाइम लेगा जो आपसे नहीं आता है। जो क्वेश्चन आपसे आता है वो कभी टाइम नहीं लेता, ये बात एक फैक्ट है। तो आपको अगर पेपर में ये ढूंढना भी आ गया कि क्वेश्चन इसको मैं कर लूंगा, ऐसे ढूंढना आ गया कि मेरे करने वाले क्वेश्चन कौन से हैं और छोड़ने वाले कौन से हैं, तो आप ये समझ लो एक तो आपको टाइम की कमी नहीं पड़ेगी फिर पेपर में, कभी नहीं पड़ेगी। अगर आपको ये आता है कि मेरा करने वाला क्वेश्चन कौन सा है और छोड़ने वाला कौन सा है, क्योंकि सारे क्वेश्चन करने वाले नहीं होते पेपर में, 100 में से 100 कोई नहीं लाता, ठीक है। कुछ हमें छोड़ने भी पड़ते हैं, 2 1 3 4, कोई बात नहीं। तो वो जो 2 1 3 4 है ना, और मान लो आपका 15 क्वेश्चन आए हैं मैथ में और जो 3 है, तो 12 क्वेश्चन और जो 3 आपसे नहीं हो रहे हैं उनका टाइम लगा लेना, बराबर बैठेगा। 12 क्वेश्चन जो हो गए और जो 3 नहीं हुए वो उतना ही टाइम लेंगे जितना 12 होने वाले लेंगे। तो 4 गुना टाइम खराब करता है एक नहीं होने वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो इसलिए आपको छांटना आना चाहिए क्वेश्चन कि इसको मैं बाद में देखूंगा, ठीक है, मुझसे हो जाएगा पर टाइम लगेगा, इसको मैं बाद में देखूंगा, ये मुझसे होगा ही नहीं, क्रॉस लगा देता हूं। तो ऐसे आपको करना चाहिए, ठीक है। लेकिन ये सब कैसे आएगा? ये सब प्रैक्टिस से आएगा, जब आप बुक से ढूंढ कर करोगे। जो मैं आपसे करवा रहा हूं बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन बुक से ढूंढना सीख लो, फिर आपको ये चीजें प्रैक्टिस में आनी शुरू हो जाएंगी कि क्या क्या क्वेश्चन हम कर सकते हैं और ये क्वेश्चन मुझसे नहीं होगा तो इसको मैं साइड करता हूं, ठीक है, तो वो सब चीजें भी आनी चाहिए साथ में। चलिए, तो आज मैं बिल्कुल शुरुआत कर रहा हूं दशमलव चैप्टर की। और बहुत सारे बच्चे ये सोचते होंगे कि पॉइंट क्या हुआ है मैथ्स में। मैं आपको सिखाऊंगा पॉइंट के बिल्कुल जोड़ से लेकर के और पॉइंट की बड़ी बड़ी कैलकुलेशंस तक बहुत आसानी से हम हल कर रहे होंगे। देखिएगा कैसे। तो मैं आपको अगर शुरू में बताऊं कि 2.93658 और मुझे जोड़ना पड़े इसमें 6.53 प्लस मुझे जोड़ना पड़े 3 प्लस जोड़ना पड़े 4.36, इसको मुझे जोड़ना पड़े, तो मैं इतनी आसानी से क्या इसको जोड़ सकता हूं? क्या मैं इस सवाल को कर सकता हूं क्या? बिल्कुल आपको आना चाहिए। क्या आना चाहिए? आपको सिर्फ एक बात आनी चाहिए कि भाई इन पॉइंट्स के अंकों को जोड़ते कैसे हैं। पॉइंट के नीचे पॉइंट, आपने सुना होगा कि पॉइंट के अंकों को जोड़ना है, पॉइंट की संख्याओं को, तो पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए एकदम सीध में। तो वही मैं यहाँ पे लॉजिक लगाऊंगा, इसमें इसको जोड़ना है तो मुझे ध्यान रखना है सिर्फ पॉइंट का। तो 6 पॉइंट यहां कर दो, 53 यहां कर दो। इसको जोड़ रहा हूं, इसके नीचे लिखने का तरीका बता रहा हूं आपको। आपके आगे कुछ नहीं लिखे मत लिखो, लिखना ही है इसके बराबर बनाने तो जीरो लगा दो चाहे तो, और नहीं भी लगाते हो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप कहो अब इस 3 को कैसे जोड़ें इसमें, तो 3 में तो पॉइंट ही नहीं है, तो जो पॉइंट नहीं है वो इधर है, पूरे अंक इधर हैं, इसको हम पूर्णांक बोलेंगे। जो पॉइंट से इधर का अंक है वो है पूर्णांक, और ये है आधे अधूरे, ठीक है। और अगर हम बोलें 4.36, 4.36, 3.00, आप कहो नहीं इसमें 3.00 क्यों लिखा, 3 रहने दो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसे ही रहने दो। अब इसको क्या जोड़ सकते हैं? बिल्कुल जोड़ सकते हैं। 8 5 6 और 6 12 का 2 3, सॉरी अच्छा ये इधर है, सॉरी 3 6 इधर है भाई, 6 6 आएगा बिल्कुल सही है, और 3 3 6 और 6 12 का 2 और 9 5 14 और 3 17 और 1 18 और यहाँ 1 हासिल का 2 और 1 3 हासिल वाला, 3 और 6 9 3 12 और 4 16। तो आपका आंसर इस सवाल का ये हो जाएगा। तो आपको आया कि पॉइंट का हम कैसे जोड़ सकते हैं कितनी आसानी से, तो पॉइंट के सारे जोड़ आपको आने चाहिए। अब कुछ ऐसे क्वेश्चन आ जाता है, पता है एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन बता रहा हूं जोड़ का। क्या जोड़ का भी आ जाता है एग्जाम में आया हुआ? हाँ आ जाता है। जैसे देखो 15 किलोग्राम में 15 किलोग्राम में आप जोड़ के दिखा दो उन्हें, क्या बोलता है कि मुझे ये बता दो 60 ग्राम को कैसे जोड़ेंगे। 15 किलोग्राम में 60 ग्राम को जोड़ो और जोड़ के लिख दो इसे किलोग्राम में। ऐसे पूछना चाह रहा, 15 किलोग्राम में 60 ग्राम को कैसे जोड़ोगे। अब देखिए आपको यह पता होना चाहिए कि 1 किलोग्राम में 1000 ग्राम होते हैं, 1 किलोग्राम में 1000 ग्राम। देखिए अगर मैं आपको ये बोलूं अगर मैं आपको ये बोलूं कि 15 किलोग्राम है और 1000 में ग्राम होते हैं तो इसलिए 3 जीरो लगाओ, 3 जीरो लगाओ हमेशा, याद रखना, ठीक है। बच्चे कंफ्यूज होंगे, मैं बहुत सारे तरीके से इसको बताऊंगा आपको, कोई बात नहीं। अब देखिए 15, हम अगर ये रुपए होते तो रुपए तो हम ऐसे लिखते हैं 15 रुपए और 0 पैसे, डबल जीरो ही मिलेगी आपको हमेशा रुपए में। लेकिन अगर आपको कोई चीज किलोग्राम और ग्राम में सेट करनी है, क्योंकि ग्राम और किलोग्राम का 1000 का होता, रुपए और पैसे का 100 का होता है, इसलिए 2 अंकों तक मिलेंगे उसमें, 15 रुपए इतने पैसे। लेकिन ग्राम और किलोग्राम में क्या 3 अंकों तक मिलता है पॉइंट में, 3 अंकों तक, इसलिए आप 3 में लिखो। और ये जो है ये अगर आप देखो तो ये पता है कितने ग्राम है, ये ग्राम है। अगर ग्राम, अगर मैं इसको ये लिख दूं, बहुत बच्चे पता है क्या लिख देंगे, इसको ऐसे जोड़ देंगे, इसको ऐसे लिख देंगे, और यही गलती होती है सबसे बड़ी, यही गलत तरीका है जोड़ने का, ठीक है। ये 60 ग्राम नहीं लिखा आपने, ये पता है क्या लिख दिया है, फिर तो आगे जीरो कितनी लगा लो उसका कोई फर्क थोड़ी पड़ता है, तो फिर तो आपने 600 ग्राम लिख दिया है, ये पता है 600 ग्राम लिखा है आपने, ठीक है। और अगर आपको ये कहो कि फिर 60 ग्राम कैसे लिखेंगे, ध्यान देना मेरी बात पर, 60 ग्राम आप ऐसे लिखोगे, अब है 60 ग्राम, बात आई समझ में। अगर मैं बोलूं कि ये 6 ग्राम कहता तो 6 ग्राम कैसे लिखता बताना, 6 ग्राम बता दो आप खुद। अरे भाई ये है 6 ग्राम, क्योंकि आपको 3 अंकों में लिखना पड़ेगा ग्राम को, याद रखना। और 60 ग्राम लिखना है तो पहले जीरो लगाओ 3 अंकों में लिखने के लिए। बात आई समझ में, ठीक है। तो अगर आप 60 ग्राम लिखना चाहते हो तो अब कोई दिक्कत नहीं है, हमें ये लिख दिया 60 ग्राम, और अब इसको जोड़ सकते हैं बहुत आराम से। और देखिए ये आ गया, क्योंकि इसमें बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसलिए मैं बोल रहा हूं। और इसका उत्तर पता क्या आ गया अब इस सवाल का, 15.06 किलोग्राम। ये उत्तर में बहुत बच्चे, मैं बता रहा हूं, पूरा मैथ सीख जाते हैं और इस सवाल को गलत करके आते हैं। अभी आप देख लीजिए कितना सिंपल सा ही जोड़ था और जोड़ पे ऐसा सवाल बना देता है। हाँ, रुपए में पैसे जुड़वाए सब आराम से जोड़ देते हैं। मैं बोलूं कि भाई 5 रुपए में 3 पैसे जोड़ के दिखाना, तो 3 पैसे को तो आप जोड़ दोगे बहुत आराम से, मुझे पता है। क्या जोड़ोगे बताओ, 5.03 ये जोड़ दोगे, या 5.3 कह दोगे इसको, 5.3 नहीं होता, क्योंकि 3 अगर लिख दोगे ना, 3 अगर लिख दोगे तो 2 अंकों तक देखने पड़ते हैं पैसे, 2 अंकों तक, तो ये 30 है, 5 रुपया 30 पैसा, ये 30 पैसे लिखे जाएंगे ऐसे तो इस 3 के साथ, ठीक है। आपको बात आ रही है समझ में। अगर मैं इसको 15.6 लिख दूं, ध्यान देना, 15 पॉइंट ये लिख दूं 6, तो इसका मतलब पता क्या हो जाएगा, 15 किलो 600 ग्राम। 600 क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि हमें 3 अंकों तक ग्राम बोलना पड़ता।
इसलिए 600। और अगर आपको कोई ये लिख दे 15.06 तो आपसे पूछेगा कि ये किलोग्राम है, और आपसे पता है ऐसे भी क्वेश्चन पूछा हुआ, इसमें ग्राम बताओ कितने हैं, 15 किलो के अलावा ग्राम बता दो इसमें कितने हैं। अब देखिए, क्योंकि अभी आपने समझी है बात, अब कह सकते हो 60 ग्राम, क्या पहले कह पाते कि ये 60 ग्राम है? बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते। अब आपको पता है कि ये 60 ग्राम है, क्यों? क्योंकि हमें 3 अंकों तक देखना है, 3 अंकों तक देखना है, क्योंकि ग्राम किलोग्राम का 3 अंकों का रिश्ता है। तो 3 अंकों तक देखने के लिए मैं इसमें 3 अंक बना दूंगा ग्राम। अब 3 अंक बना दूंगा तो ये ग्राम है, अब ये ग्राम है तो आप कह दोगे 60 ग्राम है, बहुत आराम से, ठीक है। इसमें कंफ्यूजन ज्यादा होता है, इसलिए मैं ग्राम किलोग्राम का रिलेशन आपको बता रहा हूं, ठीक है। और मैं आपसे पूछूं एक बात कि आप ये बता पाओगे? अब तो बता पाओगे, ये 3.007 किलोग्राम, क्या इसमें ग्राम कितने हैं बता पाओगे? बहुत आराम से। लेकिन अगर मैं ये कर दूं 3.7 किलोग्राम तो आप बता पाओगे ग्राम कितने हैं? तो आप कहोगे 700 ग्राम है ये। और अगर मैं कहूं 3.07 किलोग्राम तो बताओ कितने ग्राम है? ये 70 ग्राम है, क्योंकि हमें 3 अंकों तक रिश्ते पढ़ने हैं इनके। 3 अंकों तक देखा 70 आ रहा है, 3 अंकों तक देखा 700 आ रहा है, 3 अंकों तक ये खुद ही है 7 ग्राम, ये 7 ग्राम है, ये 700 ग्राम है और ये 70 ग्राम है। बात हुई क्लियर कि 70 क्या है, 700 क्या है और 7 क्या है? क्लियर है बात? बताइए भाई, ये बात क्लियर हुई? चलो, अगर मैं इसी चीज को सुन लेना, अगर मैं इसी चीज को ये लिख दूं 10.6 रुपए, तो आप मुझे बताओ 10 रुपए के अलावा इसमें पैसे कितने हैं? बहुत बढ़िया, क्योंकि पैसों को 2 अंकों तक देखा जाएगा, तो ये है 60 पैसे, 60 पैसे। और अगर मैं इसको ये लिख दूं कि 10.06 रुपए, तो आप कहोगे ये कितने पैसे हैं? 6 पैसे। लेकिन अगर इसी चीज को किलोग्राम में लिखता तो ये ग्राम 60 ग्राम बन जाता। बात आई समझ में कि 60 कैसे बनता है, कहीं 6 बन जाता है। ये सब रुपए पैसे का कन्वर्जन है, वो 2 अंकों तक, वो 3 अंकों तक, क्योंकि उनमें रिश्ता ही 1000 का है, उनमें रिश्ता 100 का है। ठीक है, बात क्लियर है। ये छोटा सा डाउट होता है लेकिन ये बहुत बड़ा डाउट बन जाता है अगर आप इसको क्लियर ना करो तो। चलिए, तो हमने इसको शुरुआत से ही समझ लिया कि भाई क्या क्या होता है। इतना बेसिक से ही शायद कोई आपको बताए, बहुत बेसिक से बता रहा हूं ताकि कोई कंफ्यूजन ही ना रहे।
चलिए अब दूसरी बात करते हैं। ये तो हमने जोड़ना सीख लिया, आप कोई भी पैसा रुपया जोड़ सकते हो। अब मैं आपसे पूछता हूं, आप मुझे जोड़ के दिखाना, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन ही रहेगा मेरे दिमाग में हमेशा। 3 किलोग्राम, क्योंकि वैसे क्वेश्चन तो याद नहीं होते बुक के, लेकिन एग्जाम में आया हुआ हर क्वेश्चन याद हो जाता है एक बार देख लिया तो। 3 किलोग्राम, अपनी तो मैं बता रहा हूं, 3 किलोग्राम में जोड़ना है हमें, 70 ग्राम जोड़ना है हमें, इसमें 6 ग्राम जोड़ना है हमें, इसमें और क्या जोड़ना है, मान लीजिए 700 ग्राम जोड़ना है। तो ये सब जोड़ के मुझे बता दीजिए कि ये क्या आएगा, इसका उत्तर बता दो किलोग्राम में कन्वर्ट करके कि ये आ रहा है। तो आप कैसे करेंगे मुझे पता है, ऐसा आया हुआ है क्वेश्चन, हो सकता है संख्या ये ना हो, संख्या हो सकता है 60 हो, वो बात अलग है, पर क्वेश्चन ऐसा आया हुआ है। तो आप देखेंगे 3 किलोग्राम है, 3 किलोग्राम है तो 3 को भी 3 अंकों तक बना दो, 3 किलोग्राम 0 ग्राम कर सकता हूं 3 को। 70 ग्राम को कैसे लिखूंगा आपको पता है, 3 अंकों तक लिखना है। और सुनो, अगर ग्राम की बात है ना तो इधर ही लिखना सारा ग्राम, इधर तो किलोग्राम आएंगे बस, तो ग्राम इधर लिखना तो 3 अंकों में लिखना है। इसको 3 अंकों में कैसे लिखूं? अरे 70 ही है, अब भी 70 है ना ये, बस ये 70 ही रहना चाहिए, ये देख लेना 3 अंकों में। और अब बताओ वो 6 ग्राम को 3 अंकों में कैसे लिखूं और उसको 3 अंकों में कैसे लिखूं? तो भाई अब जो है ना, ये तभी कर पाओगे जब इस बात का ज्ञान होगा, नहीं तो ये जोड़ ही नहीं कर पाओगे। सोचो हम जोड़ भी नहीं सकते, कितनी बुरी बात है हमारे लिए। अब तो आप ऐसे जोड़ दोगे इससे जैसे कोई दिक्कत ही नहीं है। ये है इस सवाल का उत्तर, इतने किलोग्राम, इस सवाल का आंसर। तो अब आपको जोड़ना तो आ गया, मैंने तो ये मान लिया आपको जोड़ना आ गया, ठीक है। चलिए भाई, सबको क्लियर है क्या बताइएगा, कोई डाउट है क्या किसी को? नहीं है, चलो बहुत अच्छी बात है। अब मैं घटाने सिखा सकता हूं क्या आपको? चलिए जोड़ सीख लिया, घटाना भी सीख लेते हैं। बिल्कुल बेसिक क्लास है पॉइंट की, लेकिन ये बेस नहीं है तो कुछ भी नहीं है। पॉइंट से डर ही तब खत्म होगा जब बेस क्लियर होगा, नहीं तो पॉइंट का डर हमेशा बना रहेगा। चलिए अब मैं आपसे पूछता हूं घटाना, ध्यान दीजिएगा। 3.6358 प्लस 9.36 माइनस 1.583962537, इसका आपको बताना है कि ये क्या आएगा घटा के। घटाना जोड़ना सब एक साथ कर दिया उसने, तो आपको अब घटाना भी आना चाहिए। चलिए देखते हैं भाई कैसे सीखोगे, बिल्कुल सीख के जाइएगा, एक एक क्वेश्चन आपको क्लास में समझ के जाना है, ठीक है। इतना सा भी डाउट नहीं बचना चाहिए, डाउट बचा तो वो बहुत बड़ा बन जाएगा फिर, ठीक है। चलिए तो अब मैं क्या करूंगा, देखिए बॉडमास का नियम ये कहता है कि पहले प्लस कर लो और उसके बाद माइनस करो। बॉडमास का नियम बोलता है ये बात कि पहले प्लस करो फिर माइनस। अगर जोड़ घट वो गुणा भाग है तो पहले भाग होगा, फिर गुणा होगी, फिर जोड़ होगा, फिर घटाना होगा, वो सब बताऊंगा मैं, ठीक है। पहले आप इतना सीख लीजिएगा। तो मैं पहले इन दोनों को जोड़ लूं तो 9.36 और मैं उसको घटा लूं 1.5839 और आगे देखो 62537। मैंने उतार लिया सब, मैं इसको मिटा देता हूं अब, ठीक है। अब देखिए, सॉरी मैंने मुझे पता है क्या करना है, पहले इसको जोड़ ही लेना है, एक साथ मत करिएगा। ये घटाना तब है जब ये जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो मैं पहले इनको जोड़ ही लेता हूं, और जोड़ना तो बहुत आसान है, वो तो आपको आ ही गया। 8 आया, ठीक है, 5 आया, 9 आया, 9 आया और 12 आया, यही आया जोड़। तो मैं इसको लिख देता हूं 12, यहां लिख देता हूं 12 12.9958। बताओ भाई, जो ऊपर जोड़ था दोनों संख्याओं का, ये आ गया जोड़। ये घटाना था वो मैंने घटा लिया। बताओ यहां तक क्लियर है क्या? अरे कुछ नहीं किया, पहली दो जोड़ी है बस, ये आ गया। पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए, बस ये ध्यान रखना। अब माइनस करना है, माइनस माइनस कैसे करते हैं देखिएगा जरा, माइनस कैसे करते हैं ये देख लीजिए। माइनस कैसे करना है भाई ये और देख लीजिए कैसे। मैंने आपको बताया कि देखिए अगर आप पॉइंट लगाते हैं मतलब जोड़ने में, तो आप जीरो लगाओ या मत लगाओ, लेकिन अगर आपको घटाना है वही चीज तो जीरो मजबूरी बन जाएगी लगाना, क्योंकि अगर आप घटाओगे तो किसमें से घटाएं, दिक्कत ये है। इसलिए हमें ऊपर बराबर जीरो बना लेनी चाहिए, जितनी जीरो चाहिए उतनी बना लो। क्या इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ेगा? नहीं। अगर इसके आगे अंक होता तब पड़ता, पर अंक तो कोई है ही नहीं, पीछे तो जितनी चाहो उतनी जीरो लगा लो। आप क्या इसमें भी लगा सके हैं फिर तो? हाँ, इसमें और लगा लो, फिर इसमें और बढ़ा लेना, क्यों करना खामा खा, ठीक है, फिर तो इनमें ही लगे रहेंगे। 10 में से 7 गए 3, 9 में से 3 गया 6, 9, घटाना भी सिखा रहा हूं, ये 9 क्यों हुआ? अरे लास्ट का ही होता 10, ये सब 9 इतने जो यहां तक नहीं आ जाएंगे। 9 में से 5 गए 4, 9 में से 2 गए 7, 9 में से 6 गए 3। हाँ, अब ये 8 था, एक उधर दे दिया था इस 8 ने, तो 7 बचा। 7 में से 9 गए, 17 में से 9 गए, 17 में से 9 गए 8, क्योंकि इसने भी एक दिया है तो 4 में से 3 गया 1, 1, 4 और 11, ठीक है, 11 ही है ना पूरा। ये आपका ऊपर वाले सवाल का आंसर है। तो बताइए जोड़ और घटाने आ गए क्या आपको समझ में? घटाना भी सीख लिया, बस पॉइंट के आगे जीरो बढ़ानी होती है घटाने में अगर जरूरत है तो। क्लियर? कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं भाई, यहां तक तो एकदम बढ़िया समझ में आ रहा है। जोड़ और घटाने हमारे क्लियर हो गए। अब जरा गुणा भाग और सीख लेते हैं। गुणा भाग, ये मेन चीज, गुणा व भाग, गुणा और भाग, ठीक है। कईयों को तो एक क्लास लग रही होगी जी ये तो सब आ गई है, क्या सिखा रहे हो, पर कोई नहीं, सबको जरूरत है, सबकी जरूरत होती है कुछ ना कुछ, कब किसको क्या नया मिल जाए कुछ नहीं पता होता, तो आप ध्यान से सुनते रहिएगा। बस मान लीजिएगा 1.2 में 1.2 की मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है भाई, आवाज मत करिएगा। 1.2 में 1.2 की मल्टीप्लाई करनी है और साथ में मान लीजिए मैं कह दूं एक और मुझे 5 की गुणा करनी है, तो वो सब कर सकते हैं, आगे दिखाऊंगा कितनी बड़ी बड़ी गुणा करके। तो देखिए 12 बारियम होता है 144। आप क्या हो, आपने 12 की गुणा क्यों कर ली? आप भी कर लो, आप पॉइंट को सोचो ही मत कि पॉइंट है, जब भी गुणा करवा रहा हो ना आप सोचो ही मत पॉइंट आया है। तो आप क्या करें फिर, 12 है ये भी 12 है, 12 12 की गुणा कर ली। इसमें अब पॉइंट के, अब देखिए पॉइंट लगाऊंगा, इसमें एक अंक बाद, इसमें भी एक अंक बाद, तो आपको पढ़ना क्या है, 1 और 1 2 अंक बाद, इसमें 2 अंक बाद। अगर इसमें 2 होते, इसमें 1 होता, 3 हो जाते टोटल, इसमें 3 अंक बाद। क्या ऐसा भी हो सकता था कि 0.12 और 0.12 आ जाता? तो अब क्या कर लेते जी, तब भी 12 12 की 144, और अब क्या करना पड़ेगा, क्योंकि 2 और 2 4, 4 तो इसमें है ही नहीं, तो फिर हम लोग क्या करेंगे, एक जीरो बढ़ा लेंगे, और एक जीरो बढ़ाते ही हमारा काम हो गया ये रहा, क्योंकि हमें लगाना 4 अंक की बात है। अब कुछ बच्चे पता क्या करते हैं, अजी जीरो ही तो बढ़ानी है। मैं आपको बताऊं कि जी जीरो ही तो बढ़ानी है, बढ़ा ली, अब ना लगा लें, भाई अगर आपने अब ये लगाया है तो कोई भी अब भी इसको 0.144 ही पड़ेगा, 0.144, इसे कोई 3 अंकों में ही पड़ेगा, क्योंकि इस जीरो तो लगाओ या मत लगाओ इसका अर्थ ही नहीं है। फिर तो आपने यही छोड़ा, ये 3 अंक बाद लगाया, 4 के बाद कहाँ किया। तो 4 तब माने जाएंगे जब इधर जीरो बढ़ेगी। और वैसे भी आपको पता होना चाहिए कि भाई 144 पॉइंट से पहले 144 आना चाहिए इसका मान, और अगर आपने पॉइंट से पहले यहां जीरो बढ़ा ली है तो ये 1440 हो जाएगा, 144 नहीं रहा। अब ये 144 ही है, 144 ही रहना चाहिए पॉइंट लगाने से पहले, 144 ही है। अब 4 अंक बाद ये, ठीक है। अब मैं आपसे बोलूं कि भाई आपको ये गुणा करनी है, ध्यान देना, जल्दी से करके बता भी दो। और 0.5, 0.0006, 0.7, 0.07 और गुणा 80, ये गुणा करके मुझे बता दो कि क्या आएगा उत्तर। फिर एक पेपर में आया हुआ, दिल्ली पुलिस में आया हुआ ही सवाल देता हूं आपको। इसके बाद गुणा में कैसे पूछा था दिल्ली पुलिस ने, वही देता हूं फिर आपको। चलिए इसको कर सकते हो क्या गुणा इसकी? 5 इंक 30, 3 7 21। यूपीएसआई में भी पॉइंट के सवाल है, दिखाऊंगा एक एक सवाल आपको। और आपको ये बता दूं एलसीएम एचसीएफ जो चैप्टर खत्म किया उसके भी आपको आंसर लगा के दूंगा, आप करना उन सवालों को, पीडीएफ दूंगा उन सब की। और आप देखना 22 सवाल दूंगा कि 22 में से आप कितने कर पा रहे हो। और ये मत सोचना दिल्ली पुलिस वाले या रेलवे वाले कि अजी यूपीएसआई के हम क्यों करें, सवाल सबके लिए, ठीक है। 5 अंक 30, 3 7 21, 21 8 168। ये क्या किया आपने जी, ये तो गुणाई कर दी सीधी। 5 अंक 3, 3 7 21, 21 8 168, बिल्कुल मैंने गुणा कर दी सीधी, बिल्कुल गुणा कर दी। अब एक बात देखना कैसे पॉइंट लगाऊंगा। हो गया सवाल, गुणा कर दी तो सवाल खत्म है। पॉइंट लगाना कितना आसान है, 1 और 4 5, 5 और 2 7, इसमें पॉइंट नहीं है, दिक्कत नहीं है। इसकी दिक्कत ये जीरो कर रही है बस। अगर ये जीरो नहीं होती, ध्यान देना, अगर वो जीरो नहीं होती मुझे बताओ फिर क्या होता उत्तर, ये 8 ही होता मान लो, 21 8 168 यही आता, यही आता, 4 2 6 और 1 7 अंक बाद पॉइंट लगा देता। ध्यान देना 3 बन गए 7, अब भी 168 ही रहना चाहिए 7 बनाने के बाद भी। कुछ बच्चे अगर इधर लगा लें गलती से 4 तो वो 168 नहीं है। फिर पॉइंट लगाने से पहले ये चेक कर लेना कि 168 ही है ना, बस तो हो गए 7। ध्यान देना, तो ये लगाता अगर ये 8 होता, 80 ना होता, क्या पॉइंट अच्छा अरे रुक जाओ, मैं तो वो कर ही नहीं रहा अभी, तुम क्यों इतने उतावले हो रहे हो? मैं तो ये कह रहा हूं न्यू ध्यान कर ले करो, वीडियो बननी है। 5 6 3 3 7 21 21 8, अच्छा एक 30 में आ रही जीरो, इसलिए कह रहे हैं आप, बहुत बढ़िया कह रहे हैं। 168 नहीं, वो 1680 आएगी गुणा, इस 80 वाली अभी लगे रहने दो। पहले जो देखो 5 6 30, क्योंकि एक जीरो तो यहीं आ गई ना, 3 7 21, 210 हुआ, और 210 में 8 की गुणा कर रहा हूं अभी जीरो नहीं ले रहा। 210 में 8 की गुणा करी तो क्या आया 1680, 1680, क्योंकि 21 8 168 और एक जीरो, ये वाली जीरो नहीं हुई है अभी यूज, ठीक है, ये वाली नहीं हुई है। अब देखना कितने अंक बाद पॉइंट लगाऊं, 2 और 4 6 और 1 7, 4 और 3 जीरो लगा लो, यहां लगेगा। अगर ये जीरो ना होती तो ये जीरो क्या गड़बड़ करेगी बता रहा हूं आपको, ये जीरो क्या गड़बड़ करेगी, ये जीरो एक गड़बड़ करती है बस, ये पॉइंट की उल्टी होती है। मतलब अगर इनने पॉइंट बढ़वाया ना, ये घटवा देगी, एक जीरो तो एक अंक घटवा देती है, यह करवा देगी, हो गया जीरो का काम। अगर ये 2 जीरो होती तो ये 2 अंक इधर खिसकवा देती, 3 होती तो 3 अंक इधर, फिर इधर खत्म। और अगर ये 7 जीरो रखी हुई होती, इसके आगे 6 जीरो रखी हुई होती तो सारे ही पॉइंट हटवा देती। बात आई समझ में? ये होती है जीरो की कैलकुलेशन। तो अब आपने समझा कि भाई यहां पॉइंट आ गया, अब यहां पॉइंट आ गया, इस जीरो का भी हो गया, फिर तो काम हो गया। अब उत्तर क्या आ गया 0.00168, और इस जीरो को तो लगाओ या मत लगाओ कोई अर्थ ही नहीं है उत्तर, क्योंकि उस जीरो का अर्थ नहीं है। अगर आप कहो कि इन जीरो का मत लगाओ जी, इनका बहुत अर्थ है, उसका बिल्कुल नहीं है, ठीक है। लेकिन वो गुणा में जरूर लगानी पड़ेगी 1680, क्योंकि नहीं तो फिर एक और बढ़ा जाओगे यहां अगर वो नहीं लगाएंगे तो, वो जरूरी है, ठीक है। बहुत बढ़िया, ये उत्तर आ रहा है इस सवाल का। अब मैं आपको जो दिल्ली पुलिस ने पूछा सन 2008 में, मैं उस सवाल को दे देता हूं। हालांकि और भी पूछे पर मुझे वही याद है। पॉइंट के और भी पूछे, गुणा का नहीं पूछे होंगे, कोई बात नहीं, पर मैं आपको दिखा देता हूं क्या सवाल इन्होंने पूछा था कि 0.3 into 0.03 into 0.003 into 3 into 300, इसका मान बता दो, यह पूछा था। बिल्कुल एग्जैक्ट यही क्वेश्चन था, क्योंकि मुझे संख्या भी याद है और पॉइंट भी याद है।
देखिए अब क्या ये गुणा कर पाओगे आप? कितने आसानी से कर पाएंगे। 3 तिया 9 तिया 27 तिया 81 तिया 243, 243। अब देखना ये जो जीरो है ना, इनका हिसाब बाद में करूंगा, इन जीरो का हिसाब बाद में करता हूं मैं, पहले पॉइंट का हिसाब कर लेता हूं। एक अंक बाद 2, 1 और 2 3, 3 और 3 6, और तो कहीं पॉइंट नहीं है तो 6 अंक बाद लगा दूं, ध्यान देना, लगा दिया। अब जीरो वाले हिसाब पे आ जाओ, कितनी जीरो? 2। तो 2 जीरो क्या करेंगी बताओ आप? इस पॉइंट है यहां खिसका देंगी तो उत्तर क्या हो जाएगा? क्या ही तो पता नहीं, कहेंगे कि ये पॉइंट यहां खिसक गया तो इधर 2 जीरो बची, तो इनमें 2 ही लगाओ, एक क्यों लगाओ? अरे भाई इधर आप एक भी नहीं लगाओगे ना तब भी काम चल जाएगा, और इधर 10 लगा लो या एक लगा लो, एक भी मत लगाओ, सब बेकार। बात समझ में आई क्या कहना चाह रहा हूं? इधर जो खिसका दिया, इधर 2 जीरो बची, इनमें लिखो या मत लिखो, या एक लिख दो या 2 लिख दो। तो ये मैं बस पॉइंट है यहां, मुझे ये ध्यान रखना, ये पॉइंट यहां आ गया तो ये उत्तर हो गया 0243। उत्तर इधर 0 हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये उत्तर था आपके इस सवाल का। क्लियर हुआ क्या सबको? कितनी आसान होती है गुणा। हमने सिर्फ तीन तीन की गुणा करी है और कुछ नहीं करा। 3 3 की गुणा करी, 5 बार 243 आया। इसको बाद में भुगतेंगे, हमने पहले पॉइंट भुगत लिए। और इस 2 जीरो का क्या अर्थ था कि ये 2 अंक इधर खिसका देंगी पॉइंट को, अगर ये 3 जीरो होती तो ये यहां आ जाता, बस इतना सा फर्क होता। बात समझ में आई या नहीं आई? क्लियर हो गया क्या गुणा? आप कोई भी गुणा कर सकते हो क्या? बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। आपको कोई भी गुणा मैं दे दूं तो आप बहुत आराम से कर पाएंगे। ठीक है भाई, ठीक है। अब जरा देखते हैं, एक सवाल और है। अब मैं भाग का सिखाना जा रहा हूं आपको। भाग एक चीज रह रही है बस। हमने जोड़ सीखा, हमने गुणा घटाना सीखा, घटाना तो कुछ भी नहीं था, और हमने गुणा भी सीख ली, और अब हमारा रहेगा भाग। चार ही तो चीज हो बस मैथ में, जोड़ घटाना गुणा भाग। आपके अंडर रूट भी हो तो वो भी सिखा देंगे रूट वाले चैप्टर में, पर फिलहाल ये चार चीज सीख लो, ये बहुत काम आएंगी अगले चैप्टर्स में भी, क्योंकि ये सरलीकरण इसके बगैर आप हल ही नहीं करने की सोच सकते। तो भाग देखिए, भाग भाग तो इतनी आसान चीज है, अगर आपने सीख ली सबसे आसान लगने लगेगा। तो देखिए ये तो मेरे ख्याल से सबको आता होगा, 4 का भाग 10 में दें तो पॉइंट कैसे लगेगा, 4 दूनी 8, 2 बचा, पॉइंट लगा के 0 बढ़ा ली और 4 पंजे 20 कि 2.5 आ गया जी उत्तर। ये तो कर ही लेते हैं भाग या नहीं, बताओ मुझे, ये तो कर ही लेंगे आप। चलो, और अगर मैं मान लो 3 का भाग 20 में दूं, 3 6 18, 18 2 बचा, पॉइंट लगाया, यहां 0 बढ़ गई, 3 6 18, फिर 2 बच गया, पॉइंट लगाया, 0 बढ़ा ली, 3 6 18, क्या ये कभी खत्म होगा? भाग तो ऐसा भी कर लोगे आप, फिर इसका मतलब ऐसे ऐसे ऐसा आता चला जाएगा। इसको बताऊंगा, ये बार की कहानी है, आगे बताऊंगा, इसी चैप्टर में बात करेंगे इसकी भी, ठीक है। पर भाग तो कर ही सकते हो ना, पर मैं आपको ये लॉजिक बता दूं कि बार से पहले का लॉजिक बता रहा हूं, बार तो हम कर ही लेते हैं कि ये कभी खत्म नहीं हो रहा, तो आप इसको ऐसे लिख देते हैं। पता है मुझे ये सिर्फ 2 अंकों में लिखना है, बार में लिखूंगा तो मुझे सिर्फ इतना ही लिख दूंगा मैं, लेकिन मुझे बार में नहीं लिखना, 2 अंकों में लिखना है। ये 6.666 आ रहा है, तो फिर ऐसे करते हैं कि ये जो वाला 6 है ना, इसको या तो मैं 6 ही लिखूंगा या मैं 7 लिख सकता हूं। इस 6 को 6 कब लिखते हैं, ध्यान देना, अगर आगे आए 4 3 2 1 कुछ भी आए इससे आगे तो इसको बढ़ाते नहीं है, और अगर इसके आगे 5 या 5 से कोई भी संख्या ज्यादा आए तो इसको बढ़ा सकते हैं और आगे के हटा सकते हैं सारे। तो मान लो आगे बहुत सारे अंक हो तो उन सबको हटा दो, अगर 5 या 5 से ज्यादा है तो इसे एक अंक बढ़ा दो। तो इसे मैं एग्जैक्ट, ये बिल्कुल एग्जैक्ट तो नहीं होता पर ये उससे ज़्यादा सही है। कोई बच्चा लिखे 6.66, ये ऐसे लिखना ज़्यादा सही है या ऐसे लिखना ज़्यादा सही है, तो मैं कहूँगा ये ज़्यादा सही है। बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, जैसे मान लो अभी नहीं आया हो तो फिर बता रहा हूं, किसी सवाल में ये आ रहा हो 5.637852, अगर मुझे सिर्फ ये 2 अंकों में लिखना है, ये पूरा आ रहा है किसी सवाल में, तो मैं पता है इसको क्या लिखूंगा, 5.64 ये लिख दिया, ये इसका लगभग में आंसर है। ठीक है, अगर मुझे 3 अंकों में लिखना है, ध्यान देना 3 अंकों में, तो मैं इसको क्या लिखूंगा, 5.63, 2 अंक तो ऐसे ही, तीसरा अंक इसको क्या लिखूं, 7 लिखूं या 8 लिख सकता हूं। ये कैसे पता चलेगी, अगले अंक देखो, इससे अगला अंक अगर 4 होता, 3 होता, 2 होता, 1 होता तो ये 7 ही लिखा जाएगा। अगर ये 5 या 5 से ज्यादा हो तो इसे हम बढ़ा सकते हैं एक, तो ये 5 से ज्यादा है।
ऐसे लिख दूंगा। अगर इसे मुझे 3 अंकों में लिखना है। अगर मुझे इसे 4 अंकों में लिखना है तो 3 अंक ऐसे के ऐसे ही, चौथा अंक 9 होगा या नहीं होगा? होगा, क्योंकि आगे 5 या 5 से बड़ा हो तो उनको 1 बढ़ा दिया जाता है, ठीक है। लेकिन अगर इसे हम 5 अंकों में लिखे, एक छठा अंक छोड़ना हो ये वाला, तो मैं क्या लिख सकता हूं फिर इसको 5.63, 8 तक तो ऐसे ही। अब ये अंक देखना, क्योंकि इससे आगे का छोड़ना, इससे आगे का छोड़ना, तो इसे 5 ही लिखूंगा बस। बात आई समझ में कुछ? तो इस तरीके से इनको लिखते हैं, क्योंकि वो जो हम सोचे रहते हैं कि जी कहीं बढ़ा देते हैं, कैसे लिखते हैं, वो नहीं आता हमसे, तो वो चीज़ भी आप सीख गए हैं। ये बिल्कुल बेसिक चीज़ है, ये बेसिक बात है, ये बतानी पड़ती है आपको, ठीक है। चलिए, तो अब हम पॉइंट सीख रहे हैं, भाग सीख रहे हैं, तो भाई ये सब चीज़ें हमें आनी चाहिए। अब मैं बात करता हूं कि भाई क्या हम अब कोई भी भाग दे पाते हैं क्या? कोई भी भाग दे सकते हैं क्या? बिल्कुल दे सकते हैं। तो देखिए, अगर मुझे कोई 18 का भाग दिलवाए 100 में, तो भाई मुझे ऐसे ही देना पड़ेगा। मेरे पास ज़्यादा से ज़्यादा मैं ये कर सकता हूँ कि 100 में 18 का भाग दिला रहा है तो मैं 2 से 50/9, तो मुझे 9 का इसमें देना ही पड़ता है भाग, मुझे देना ही पड़ेगा। और 9 का भाग मैं दे सकता हूँ इसमें, दे सकते हो कि नहीं बताओ? इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है ना किसी को। 9 पंजे 45 पॉइंट लगा के 0 बढ़ाओ 5 से उसके आगे फिर 9 पंजे 45, तो ऐसे हम करते चले जाते हैं। पर दिक्कत क्या है कि हमें हर भाग ऐसे ना करना पड़े, इसलिए हम पॉइंट के भाग सीखने जा रहे हैं। हमें हर भाग ऐसे ना करना पड़े दूसरी वाली तरीके से, ठीक है। तो मतलब सेकंड क्लास वाला तरीका हर जगह ना लगाना पड़े, उसके लिए हमें सीखना पड़ेगा कि भाई हम देखिए ऐसे कि पहले मैं एक सिंपल सी बात बता रहा हूं आपको कि 5 में अगर हमें 10 का भाग देना हो, तो अगर कोई बच्चा ये कहता हो कि जी 10 का भाग 5 में ऐसे ही दे दो आप, कैसे कि पॉइंट लगाओ 0 बढ़ गई, 10 पंजे 50, क्या आया 0.5। ये हुआ सेकंड क्लास वाला तरीका, 0.5 आपका उत्तर। तो भाई ऐसे तो नहीं करना है, क्योंकि सवाल पेपर भी लंबा होता है, इतना टाइम नहीं है हमारे पास कि हम हर सवाल को ऐसे करें, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ 5 का भाग 10 में दिया, 5 का भाग 100 में दिया, फिर हम ऐसे ही करें, या 5 का भाग 5 में 1000 का भाग दिया, तो फिर हम ऐसे नहीं करना है हमें। तो हम एक लॉजिक बना लेते हैं इस पर। कैसा लॉजिक है जरा सीखिएगा, जरा सीखिएगा, सब लोग सीखना भाई। कैसे, सबको आता है, मुझे पता है सबको आता है, पर कुछ को नहीं आता है, मैं उनके लिए पढ़ा रहा हूं। 10 का भाग अगर 5 में दें तो एक ही जीरो है, भाग जा नहीं रहा है ना, तो एक जीरो है, तो मतलब अगर भाग नहीं जा रहा है, ध्यान देना, भाग नहीं जा रहा है तो आप इस जीरो को भाग करो, करो ही मत, जीरो का मत करो। ध्यान दो मेरी बात पर, ऐसे नहीं सिखाएगा कोई भी आपको। सीधा ये तो बता देगा 1 जीरो तो 1 अंक बाद पॉइंट, 2 जीरो 2 अंक बाद पॉइंट, ऐसे ऐसे नहीं बता रहा मैं। मैं कह रहा हूं इस जीरो को देखो ही, साइड कर दो, 1 का भाग दो 5 में, कितनी बार जा रहा है बताओ जल्दी, कितनी बार जा रहा है? 5 बार। क्या लिख दूं? 5। अब ये एक जीरो बच रही थी ना, एक जीरो थी ना, तो जितनी जीरो हो उतने अंक बाद दशमलव, ठीक है। अब तो आप 20 का भी दे सकते हो, 2 का भाग 5 में दे सकते हो क्या? बताओ जल्दी, 2 का भाग 5 में क्या आएगा? अरे 2 का भाग 5 में 2.5, आधा कर देता 2 का भाग 2.5। अब ये जो जीरो है ये क्या करेगी? एक अंक और खिसका देगी इधर, ये हो गया, ठीक है। अब तो आप किसी का भी भाग कर सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई दिक्कत ही नहीं है भाई। क्या आप 5 का में 100 का भाग दे सकते हो? बताओ जल्दी से, 5 में 100 का भाग बताओ क्या आएगा? 5 में 100 का भाग, तो आप 1 का भाग दो ना, कितनी बार गया? 5 बार। 2 जीरो है, 2 अंक बाद पॉइंट, ये हो गया, ठीक है। 5 में 1000 का देना है, 5 में आप 1 का दो, 5 बार। 3 जीरो है, 3 अंक बाद, 3 कैसे बनाए? 5 ही रहना चाहिए, अब भी 5 ही है, अब पॉइंट लगा दो। बात आई समझ में? तो अब मुझे बता दो, 5 में 200 का भाग दे के फटाफट, और 5 में 2000 का भाग दे के जल्दी से बता दो कि क्या क्या आ जाएगा। 5 में अगर 200 का भाग दूं तो बताइएगा भाई, 2.5 आएगा, 2.5, 2.5 ये इतने में आएगा। 5 में 2 का भाग देके डबल जीरो है, डबल जीरो है, 2 अंक इधर खिसकाओ, एक अंक यहां खिसकेगा, एक और जीरो बढ़ा के 2 अंक और खिसक गए, 0.025, ठीक है। और अगर मैं इसका भाग दूं, ध्यान देना, 5 में 2 का भाग दूंगा तो 2.5, 3 जीरो है, 3 अंक इधर खिसका दो, 3 अंक, तो 3 अंक खिसकाने के लिए ये तो 2 ही खिसक पाएगा, अगर यहां लगा दूं एक और लगानी पड़ेगी, 1 2 3, यहां आ जाएगा ये पॉइंट, खिसक गया 3 अंक, ये आएंगे इसका। तो अगर आपको कोई भी भाग देना हो मेरे ख्याल से तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब मैं आपसे दिला रहा हूं एक भाग, जल्दी से बताना, 6 में भाग दिला रहा हूं, 6 में कितने का, जल्दी से जल्दी से बता दो भाई, टाइम नहीं लगना चाहिए। ये भाग आप कितनी आसानी से कर सकते हो, आप खुद नहीं सोच सकते।
6 में भाग दे रहा हूं 3 का, तो 3 का भाग दो ना, 6 में कितनी बार गया? बात है पॉइंट की, कितने अंक, कितनी जीरो है? 4, 4 अंक बाद पॉइंट लगा दो ना, 1 2 3 0, ये रही 0.0002। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ बताओ? और अगर लगे कि ये सही है उत्तर या गलत है, ये चेक करना हो तो हम क्या करें, इसका इस 30,000 का इसमें गुणा करके देख लेना। आप क्या गुणा चेक करके दिखा रहा हूं, 6 आएगा कि नहीं आएगा। 30,000 का इसमें गुणा करने पर 6 आ जाना चाहिए। दिखा देता हूं गुणा करके भी। 3 की 2 में करो 6 6, पॉइंट को सेट करो पहले, कितने अंक बाद है? 4, तो 4 हो गए। अब जीरो को सेट करो, कितनी जीरो, तो 4 अंक उधर खिसका दो, 1 2 3 4, क्या रह गया भाई? 6 के उधर गया पॉइंट, तो 6 ही बचा। तो इस तरह से हमने चेक कर लिया, 6 ही आ रही है गुणा। तो आपको एक बार गुणा की भी प्रैक्टिस हो गई और इसी में भाग की भी हो गई, ठीक है। तो ऐसे आप अपने आप को क्रॉस चेक करने से दिमाग इतना दौड़ाना सीख जाओगे ना, तो कोई दिक्कत ही नहीं आएगी सवालों में, ठीक है। चलिए भाई, बहुत बढ़िया। तो आपने भाग करना सीखा और यही भाग सिखाना था मुझे, यही भाग आपको सिखाना था। आप मुझे बता दो, अब 50 में अगर मैं 1 लाख का भी भाग करूं या मैं 2 लाख का भी भाग करूं तो मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। 2 लाख का भाग करना है तो क्या करूंगा, फालतू में जीरो आ रही है उसे तो काट ही दो, ये तो कटेगी, मुंह जवानी होएगा भाग। 5 में 2 का भाग 2.5, 2.5। अब बात रह रही है 0.0 की, 4 है 0, तो 4 लगा दो ना इसमें, 4 अंक और इधर खिसका दो ना पॉइंट को, 4 अंक खिसकाना, 1 अंक खिसकेगा इससे, 2 3 4 यहां आ जाएगा। गिनते रहो कि 4 खिसक पाया भाई, यहां था 1 2 3 4 खिसक गया। उत्तर समझ में आ रहा है ना? भाग ऐसा दे पाओगे क्या अब? कोई भी भाग दे पाओगे क्या? अब कुछ बच्चे ये सोच रहे होंगे चलो जी ये तो कट रहा, कहीं ऐसा भी तो भाग देना पड़ जाता। मुझे पता सारी चीजें आती हैं दिमाग में, तो मैं उन सब चीजों को आपको क्लियर कर रहा हूं कि 16 में हमें 30,000 का भाग देना, ऐसा आ गया। तो भाई अब कैसे करेंगे भाग, अब कैसे करेंगे? बहुत आसान है, बहुत आसान है। आप 3 का भाग करो ना 16 में, 16 में आप 3 का भाग करो, कितना आएगा? 3 पंजे 15, 3 पंजे 15, पॉइंट लगा दो, पॉइंट लगा दो, एक बचा था 0 उतार ली, 3 तिया 9, ठीक है। आगे तो और भी आता रहेगा, बहुत है इतना, 2 अंकों तक कर लिया आपने, खत्म करो, बहुत है, नहीं तो वो तो कभी खत्म ही नहीं हो रहा। और वैसे भी मान लो अगर भाग करोगे ना आगे यही आता जा रहा है, अगर मैं अगला अंक लिखूं भी, मान लो इस अंक पे एंड भी करूं, तो इससे अगला अंक क्या है, तो इसको बढ़ाऊंगा क्या? बहुत है फिर तो, बहुत है ना। अब बात रह रही है कितनी जीरो है, 4, 4 जीरो है, तो 4 जीरो के लिए क्या कर दूं, इधर 4 अंक खिसका दो, एक अंक खिसकाऊंगा तो यहां 2 अंक यहां, 3 अंक यहां, 4 अंक यहां, तो यहां खिसक गया उत्तर इस सवाल का। तो मुझे कुछ भाग नहीं देना, मुझे बस 3 का भाग 16 में देना पड़ा और कुछ नहीं करना पड़ा। और देखो उत्तर आपके सामने। तो भाई ऐसे ऐसे भाग भी आप आराम से दे पाओगे। पूरा पूरा नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, आप लिखना चाहो तो ये लिख सकते हो, आगे बात खत्म करो, बाद में लिख देना, अगर कोई ज्यादा ही जरूरत है तो लिख दो, ठीक है। आगे तो ये भी सिखाएंगे भाई 3 3 ही तो आ रहा बार बार, तो इसमें बार चढ़ा दो, अब भी ठीक है। चलो तो भाई भाग सीख लिया आपने, जोड़ सीख लिया, गुणा सीख ली, सब कुछ सीख लिया। अब मुझे बता दो कि 4 में ये आया हुआ सवाल है, आया हुआ सवाल है, 4 में 0.025 का भाग दे दो। ये तो मुश्किल पूछ लिया जी आपने, ये तो मुश्किल पूछ लिया, सिखाए तो आसान आसान से, मुश्किल नहीं है ये भी, देखो तो सही इसको कैसे करते हैं। कुछ नहीं करना, 4, ये भाग भी सीख लो, काम आएगा। जितने अंक बाद पॉइंट है नीचे बताओ कितने अंक बाद है, आगे सीखने वाले हैं हम। 3, तो इस पॉइंट को हटाना सीखो, ऊपर उतनी ही जीरो लगाना सीखो, जितने अंक बाद पॉइंट है उतने ही जीरो लगा दो। लगा दिया, 25 का भाग चला जाएगा, 25 चौका 100, देखो 25 का भाग 100 में जा रहा है 4 बार, और 0 न्यू की न्यू उतार ली 40 बार, क्योंकि अब तो पॉइंट तो है ही नहीं, 25 का भाग देना है मुझे सिंपल, और 40 की 4 में गुणा कर दी, उत्तर आ गया 160। तो इस तरह से हमें भाग कर लेना है। और भी कोई भाग कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए बहुत आसान आसान से भाग दे रहा हूं आपको, और ये आए हुए सवाल है इसलिए दे रहा हूं इस तरह के भाग। तो आप मुझे बताओगे कि भाई 25 में भाग देना है, 25 में भाग देना है 0.005, ये सॉरी 2.5 में भाग देना, 2.5 में इसका भाग देना है, क्या आएगा? अब दोनों जगह दशमलव है, अब तक तो एक जगह था, अब दोनों जगह है। सीखो इनको भी, ये बिल्कुल बेसिक चीज है जो आपको इस चैप्टर में काम आएंगी। और सवालों को करके देखना, जोड़ घटाने गुणा भाग वाले इस चैप्टर के आज जाके ध्यान दो तो कैसे करते हैं। देखिए ऊपर पॉइंट कितने अंक बाद है, 1 0 लगा लो। नीचे पॉइंट कितने अंक बाद है, 3 0, अपोजिट साइड। नीचे का काटोगे ऊपर, ऊपर का काटोगे नीचे, जीरो बढ़ती है, अपोजिट साइड। अब देखो 0 से 0 काट लो, अब तो ये 25 है, ये 5 है, ये 25 और 5 है। अब उत्तर क्या आ गया? कितना सिंपल है ये सवाल, बिल्कुल वाकई में बहुत सिंपल है। ठीक है, एक और कर दो, बहुत सारे क्वेश्चन है आपकी बुक में, अगर ऐसी प्रैक्टिस चाहिए तो करके आना जरूर। लीजिए 3.1 गुणा 0.002 गुणा 20 बटे 0.0062 इंटू 2000, इसका आंसर ले आओ। क्या ऐसा सवाल भी हो जाएगा? बिल्कुल होएगा, आप देखो तो सही, प्रैक्टिस करो भाई, करना शुरू करो, बुक से देखना करके, तब आएगा इंटरेस्ट। कल तो कराऊंगा अभी ये चैप्टर 2 दिन और चलेगा, 3 दिन में एक चैप्टर खत्म है बिल्कुल, 4 दिन लग जाओ चाहे, पर काम होना चाहिए एकदम परफेक्ट। आज बिल्कुल बेसिक क्लास है।
चलिए कल क्वेश्चन लेना शुरू कर देंगे, ठीक ठाक लेवल देखिएगा। तो पॉइंट हटाते हैं सबसे शुरू में, जीरो उधर बढ़ाओ या इधर बढ़ाओ क्या फर्क पड़ता है, 10 10 एक जीरो बढ़ी। पहले ऊपर वाले ही खत्म कर लेता हूं, ध्यान देना भाई। ये पॉइंट हटा रहा हूं, अब कितनी जीरो बढ़ाऊंगा, 4 अंक हैं, 4 जीरो और, ठीक है। अब नीचे वाले पॉइंट काट लूं, ऊपर वाले तो काट दिए, इस पॉइंट को हटाऊंगा 4 4 0। कुछ बच्चे ऐसा भी करते हैं कि ये 4 अंक बाद है, 4 अंक बाद है, 4 से 4 काट लो, बिल्कुल सही कर रहे हो। फिर ये 0 से, अब भी तो 4 से 4 कटेंगे हैं, तो आप डायरेक्ट भी काट सको, ठीक है। और क्या नीचे, नीचे नहीं है और कुछ भी, सही है। एक तो ये तरीका जो आपको लगता है थोड़ा सा टाइम, अगर आपके पास समय की तो कमी है ही नहीं, ठीक है, तो आप ऐसे कर देना। अगर आपको लगे कि हमारा समय कम है और हमें कुछ और अच्छा सीखना है, ऐसे जीरो वीरो नहीं बढ़ानी, तो मैं आपको एक तरीका और बता रहा हूं। ऊपर के पॉइंट एक साथ गिन लो, कितने, 4 और 1 5, कितने अंक बाद है, और नीचे कितने अंक बाद है, टोटल पॉइंट गिनो 4, अभी कटे नहीं है, यूं सोचो। ऊपर 5 है, इधर 4 है, एक की कमी पड़ी, बताओ एक की कमी पड़ी, बराबर होते ना ये, सुन लो मेरी बात, अगर बराबर होते, बराबर होते यूं ही काट दो सब है, यूं देखने की जरूरत नहीं, इसमें 3 है इसमें 5 है, अगर ऊपर नीचे बराबर है काट दो, गुणा का निशान होना चाहिए, पर बीच में ये ध्यान रखना, बीच में कहीं भी प्लस आ गया सारी कैलकुलेशन बिगाड़ देगा, और आता नहीं है प्लस इनमें, ठीक है। 5 4, कमी पड़ गई एक की, किधर पड़ी कमी बताओ जल्दी, कहां पड़ी, नीचे या ऊपर? जिधर कमी पड़ी है उधर ही एक जीरो बढ़ा दो, बस हो गया काम। अब काट दो सारे, ऊपर 5 नीचे 3 होता तो नीचे 2 जीरो बढ़ जाती, कमी को पूर्ति तो करनी पड़ेगी। तो आपको वो सारी जीरो बढ़ाने से बच गए और सारे पॉइंट कट गए, ठीक है, तो थोड़ा टाइम भी कम हो जाएगा। अब आप देखते हैं कि जीरो काटनी है। अब जीरो काटने में विशेष ध्यान रखना, क्योंकि मैं बहुत सारे बच्चों को आप में से जानता हूं जो ऐसे जीरो भी काटते हैं, एक ये कट गई, 1 और 2, 2 ये कट गई, तो इन्हें मत काट देना भाई, क्योंकि ये 2 है या 2000 नहीं है, कभी आप इन्हें भी काट लो, तो ये ध्यान रखना विशेष। ऊपर 31 2 2, ये 2 है, ये 2 है, 31 दूनी 62, ध्यान देना, ये 4 तो हमने जीरो के लिए लिखा था, 2, इस 2 से 2, सही है। ऊपर क्या बचा 2 और नीचे क्या बचा 200। क्या इसका भाग देना सिखाया नहीं?
और भी बच रहा? अच्छा ये भी तो है 2000, 2/2000। ध्यान देना भाई, इसका भाग देना सिखाया नहीं है क्या अभी के अभी? ऐसे भी यूज होंगे भाग। 2 का 2 में भाग दो, कितना आया बताओ जल्दी? 1 3 0 3 0, क्या करूं? 3 अंक बाद पॉइंट, यहां लगाऊंगा तो 1 अंक बाद, यहां लगाऊंगा तो 2 अंक बाद, यहां लगाऊंगा तो 3 अंक बाद। उत्तर, उत्तर इसलिए तो सिखाया है वो भाग देना। 0.001। कई बच्चे पता है यूं भी काटेंगे, 2 से 1 बार, 2 से 1000 बार, अब कर लो तब भी वही आएगा, तो आपकी मर्जी है। पर हमने तो डायरेक्ट ही सीख रखा ना, 2 से 2 काट दो 1 और 3 0 का ये रहा, तो आपको ऐसे अलग अलग काटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, समझ में आए क्या ये सवाल? ऐसे बहुत सारे सवाल बुक में हैं, आज प्रैक्टिस करना पूरी ईमानदारी से, और मुझे बुक के आधे सवाल चाहिए आपसे जो ऐसे सवाल है। ठीक है, चलिए भाई।